हर हर महादेव, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Shanti Ganga. आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
दोस्तों, हर इंसान धनवान बनना चाहता है, इसके लिए वह दिन रात मेहनत भी करता है, लेकिन कोई जातक बहुत मेहनत करने के बाद भी उन्नति नहीं कर पाते हैं। इनके अलावा पैसा भी उनके पास ज़्यादा समय तक नहीं टिक पाता। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही है दोस्तों, तो लहसुन का टोटका आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन के बहुत ही असरदार और चमत्कारी उपायों के बारे में। दोस्तों, बहुत आसान और छोटे से हैं, आप इनको ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, दोस्तों इसके लिए शनिवार के दिन आपको लहसुन की एक कली पर्स में रखनी है। क्या करना है आपको, लहसुन की एक कली लेनी है और दिन शनिवार का होना चाहिए, उसे आप अपने पर्स में रख लें। इससे कभी भी पैसों की किल्लत नहीं होगी। यदि पैसा नहीं टिकता तो शनिवार के दिन लाल कपड़े में लहसुन की तीन कलियां बांधकर अपने पर्स या तिजोरी में रख दें। इस टोटके से पैसों की तंगी अतिशीघ्र दूर होती है। दोस्तों, करके देखिए, बहुत ही चमत्कारी उपाय है। अगला उपाय है दोस्तों, लाल रंग के कपड़े में आपको लहसुन की दो कलियां बांधकर पोटली बनानी है। इससे घर के परिसर में जमीन के नीचे दबाकर रख देनी है। इस टोटके को करने से पहले आपको शनि मंदिर में जाकर शनि देव के दर्शन करने हैं। जी हाँ दोस्तों, लाल कपड़ा लेना है और उसमें लहसुन की दो कलियां आपको बांधनी है और घर के परिसर में, अर्थात अपने घर के आंगन में जहाँ पर भी कच्ची मिट्टी हो, जिस जगह पर आप देख सकते हैं आपके घर में कहाँ पर कोई थोड़ी ऐसी जगह है, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि घर में आ, सबके घर में पक्की जगह होती है, कहीं भी कच्ची जगह नहीं होती है, लेकिन फिर भी आप कोशिश कीजिए कहीं ऐसी जगह उसको दबा दें अपने घर के आंगन में, आसपास दरवाजे के पास, तो आपको इससे बहुत ही चमत्कारी लाभ मिलने वाले हैं। आपके घर की आर्थिक तंगी इससे दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगला तीसरा उपाय है सुख समृद्धि के लिए लहसुन का टोटका बहुत खास है। इसके लिए शनिवार के दिन एक डंडी में लहसुन की सात कलियों को बांधकर घर के आंगन या छत पर आपको रख देना है। क्या करना है, दिन शनिवार का होना चाहिए। एक लकड़ी लेनी है, एक डंडी लेनी है पतली, और उसमें सात कलियों को बांधना है लहसुन की, घर के आंगन में या फिर इसको छत पर रख दें। दोस्तों, छत पर रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा करने से नज़र दोष दूर होता है और साथ ही धन की समस्या भी दूर होती है। दोस्तों, अगला चौथा उपाय है, व्यापार में आ रही बार बार परेशानियों के लिए लहसुन का टोटका बहुत ही मददगार है। इसके लिए भी शनिवार के दिन ही आपको ये उपाय करना है। इसके लिए शनिवार के दिन दुकान या फैक्ट्री के मुख्य द्वार पर आपको पांच लहसुन की कलियों को लाल कपड़े में बांधकर लटका देना है। इस टोटके से आर्थिक बाधा दूर हो जाएगी। दोस्तों, आप देखेंगे कि आपका व्यापार बड़ी तेज़ी से बढ़ने लगा है, आपके घर में धन की बरकत होने लगी और आपके जो कस्टमर चले जाते थे, आपकी दुकान पर नहीं आते थे या आपकी दुकान दुकान से कुछ भी खरीदते नहीं थे, तो वो भी आने लगेंगे। आप देखिएगा, इसको महसूस करके देखिएगा कि कितना इससे फ़ायदा होता है। दोस्तों, अगला पांचवा उपाय है, यदि बच्चे बराबर बीमार हो रहे हैं, यानी कि आपके घर में बच्चे या फिर कोई बड़े किसी को भी बार बार बीमारी लग रही है, आपको डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं, उनका स्वास्थ्य सही नहीं रहता, इस वजह से भी घर में कलह कलेश रहता है। आए दिन घर में जब लोग बीमार रहते हैं और धन की तो हानि होती ही होती है, आप समझ रहे हैं, और बाकी के लोग परेशान भी होते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यदि बार बार घर में बच्चे बीमार होते हैं या फिर कोई घर के और सदस्य बीमार होते हैं तो आपको क्या करना है, लहसुन की सात कलियां लेनी है और उनके शरीर से उतारनी है और पांच लाल साबुत मिर्च के साथ उसको जला देना है। ध्यान रखना है, सात लहसुन की कलियां लेनी है और पांच लाल साबुत मिर्च लेनी है आपको। और जो भी बीमार है आपके घर में सदस्य या बार बार बीमार होता है, उसके ऊपर से सात बार उसे उतारें और फिर उसको जला दें। इससे नज़र दोष से छुटकारा मिलेगा और बहुत जल्दी आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। आप देखिए, इसको करके देखिए, आप जो बार बार डॉक्टर्स के चक्कर लगाते हैं वो चक्कर लगाना भी आप भूल जाएंगे और आपके घर का पैसा बचेगा, आपकी परेशानियां बचेंगी। तो दोस्तों ये थे चार छोटे छोटे उपाय, बहुत ही आसान उपाय, आप ज़रूर करके देख लीजिए। लहसुन की एक कली आप पर्स में ज़रूर रख सकते हैं, यदि इससे आपका भला हो रहा है तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। बस दिन शनिवार का होना चाहिए। आप सुबह नित्य क्रिया से निवृत्त होकर नहा धोकर अपने मंदिर में पूजा करें और उसके बाद लहसुन की एक कली पहले देवता को अर्पित अर्पित करें और उसके बाद उसे अपने पर्स में रख लें। इससे यदि आपका व्यापार बढ़ रहा है, आपके घर में धन की आमदनी बढ़ रही है, बचत होती है, तो इससे अच्छी कोई और बात हो ही नहीं सकती। मित्रों, कैसी लगी जानकारी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर तो आप करेंगे ही करेंगे, क्योंकि जानकारी जो मैंने दी वो बहुत ही उत्तम है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।